हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 Lesson 22 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे सामंतवाद के चरण। देखिए, सामंतवाद का जो पूरा यूनिट है MA History MHI-01 के अंदर में ऑलमोस्ट 4 से 5 लेसन आते हैं और आपको विस्तार से समझना है कि सामंतवाद होता क्या है। इसको मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताऊं तो हमने पहले लेसन के अंदर में पढ़ा कि सामंतवाद है क्या, सामंतवाद कहते किसे हैं। तो उसका सिंपल सा डेफिनेशन ये बनता है कि किसी भी ज़मीन पर किसी व्यक्ति को अधिकार देना कुछ शर्तों के साथ में सामंतवाद कहलाता है। एक तरह का मान लो ये सामंतवाद का परिभाषा है सिंपल भाषा के अंदर में कि सामंतवाद होता क्या है। सेकंड लेसन के अंदर में हमने पढ़ा कि सामंतवाद का स्वरूप क्या है। सामंतवाद के स्वरूप के अंदर हमने क्या पढ़ा कि क्या क्या चीज़ें आती हैं, किस तरह से लॉर्ड वर्क करते हैं, किस तरह से किसान वर्क करते हैं, ठीक है, दास क्या था, किसान क्या था, किस तरह से पूरा जो उनका इकोसिस्टम था उसके बारे में हमने स्टडी किया था और उसको हमने समझा था कि सामंतवाद का स्वरूप के अंदर में। आज के इस वीडियो के अंदर में पढ़ेंगे कि सामंतवाद का चरण, ठीक है, मतलब सामंतवाद को कितने भागों में विभाजित किया गया, इसको जरूरत क्यों पड़ी भागों में विभाजित करने का, तो इसको भी अगर समझें तो मार्क ब्लॉक के द्वारा, ठीक है, सामंतवाद को दो चरण में विभाजित किया गया। दो चरण में विभाजित क्यों किया गया कि एक मान के चलो कि लंबा सा टाइम पीरियड है, ठीक है, किसी भी चीज़ का, किसी भी इवेंट का, ठीक है, सामंतवाद का एक तरह से इवेंट है कि इस समय से स्टार्ट हुआ और इस समय तक चला, ठीक है, ये पूरा एक लंबा सा टाइम पीरियड बनता है। तो इस टाइम पीरियड को अच्छे तरह से अगर हम स्टडी करते हैं तो हम ये समझ सकते हैं कि इस टाइम पीरियड के बीच में, इस टाइम फ्रेम के बीच में ये चीज़ हुई और इस वाले के बीच में ये चीज़ हुई, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे दो भागों में उसको विभाजित किया गया, जिसको हम प्रथम चरण और द्वितीय चरण के तौर पे देखते हैं। तो यहाँ पर सामंतवाद का जो प्रथम चरण है उसके अंदर में 9वीं से 11वीं शताब्दी की हम बात करेंगे और द्वितीय चरण के अंदर में हम 11वीं से 14वीं शताब्दी की बात करेंगे। दोस्तों, दोनों चरण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि क्वेश्चन किस तरह से बनकर आ सकते हैं आपके किताब के अंदर में, मतलब क्वेश्चन पेपर के अंदर में, ठीक है। अगर सामंतवाद इस चैप्टर में से स्पेशली आता है चाहे क्वेश्चन, तो कैसा बनकर आएगा इस चैप्टर में से। अगर सामंतवाद का जो चरण चैप्टर है, 22वां चैप्टर, इसमें से अगर क्वेश्चन बनकर आए तो तीन तरह के क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्वेश्चन तो ये रहता है कि सीधा पूछ लिया जाता है कि सामंतवाद के दोनों चरणों को समझाइए, सीधा दोनों चरणों के बारे में पूछ लेता है, भैया दोनों चरणों को बताओ, प्रथम चरण द्वितीय चरण दोनों को। दूसरा तरीका ये रहता है कि दोनों में से कोई एक बताओ, ठीक है, कोई एक पूछ लेता है कि पहला बता दो या दूसरा बता दो, तो इस तरीके से दूसरा क्वेश्चन बन सकता है। तीसरा क्वेश्चन बनने का तरीका ये रहता है, इसके अंदर में कंपेयर करता है, तुलना करता है एक दूसरे से कि तुलनात्मक बेस पे, तुलनात्मक बेस पे पहला और दूसरे का कंपैरिजन करके बताइए कि किस तरह का सामंतवाद रहा, दोनों के अंदर में डिफरेंस कैसे रहे, किस तरह से उन्होंने विकास किया, पूरा टाइम फ्रेम क्या था, इसको इस तरह से पूछ लिया जाता है तुलनात्मक अध्ययन के तौर पर, ठीक है। तो आपको तीनों तरीके से स्टडी करना और समझना है। देखो, आपकी स्क्रीन पर एक पीडीएफ जैसी पूरा ये फाइल दिख रहा है। नॉर्मली इसको जितने भी पॉइंट्स आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं सारे पॉइंट्स आपके बुक में से लिए गए हैं, ईजी पॉइंट्स हैं।
ठीक है, आप इजीली अपने बुक से रिकनेक्ट कर सकते हो, जिससे आपको समझने में आसानी हो कि हाँ ये चीज़ यहाँ से उठाया गया है। ठीक है, और जितने सारे पॉइंट्स हैं ना कि आप अगर लिखो तो सही से अच्छे से आप 20 नंबर के लिए अच्छे से लिख सकते हो, अच्छे से वर्क कर सकते हो। डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहे हो। ठीक है, मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ पॉइंट टू पॉइंट, छोटे छोटे पॉइंट्स है जिससे आपको समझने में आसानी हो, याद करने में आसानी हो, बाकी एक्सप्लेन करना आपके हाथ में कि किस तरह से आप एक्सप्लेन करोगे। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो को आप लास्ट तक देखोगे, जिससे आपको चीज़ें समझ में आए और अच्छे से आप उसको एग्जाम में भी स्कोर कर पाओ। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट रहेगी, आप सभी स्टूडेंट्स जो भी वीडियो देख रहे हैं हमारे चैनल को The E Nub को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके एक एक सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलती है आगे और ज़्यादा मेहनत करने के लिए और अच्छे से वीडियो बनाने के लिए, इंप्रूवमेंट करने के लिए मेहनत मिलती है। अगर आप MA History की पहली वीडियो देखोगे तो वो बुक के ऊपर मैं पढ़ा रहा हूँ, और आज बाईसवां चैप्टर पढ़ रहे हैं तो हम पीडीएफ के ऊपर में वर्क कर रहे हैं। ठीक है, तो धीरे धीरे इंप्रूवमेंट मिलती है। और अगर आपको ये पीडीएफ भी चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, वहाँ से मिल जाएगा। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, मैं वहाँ पे व्हाट्सएप का लिंक दे दूँगा, उसके उससे थ्रू आप मुझसे बात कर सकते हैं। ठीक है, तो धीरे धीरे इंप्रूवमेंट मिलती है। तो मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि सब्सक्राइब जरूर करें। आपके एक एक सब्सक्राइब करने से हमें मोटिवेशन मिलती है। जो व्यूवर्स नहीं कर रखे हैं वो सब्सक्राइब जरूर करें एक बार। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूँ कि सामंतवाद तो आपको मैंने बता दिया कि होता क्या है। सामंतवाद का चरण किसने विभाजित किया, तो मार्क ब्लॉक के द्वारा सामंतवाद को दो चरणों में विभाजित किया गया। अब देखो सामंतवाद का यहाँ पे एक टर्म और होता है जो जिसको आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। सामंतवाद कुल दो तरह के होते हैं। ठीक है, एक तो होता है यूरोपीय सामंतवाद जिसको अभी हम पढ़ रहे हैं, और MA History MHI-01 के अंदर में यूरोपीय सामंतवाद का सामंतवाद के बारे में पढ़ते हैं। दूसरा टर्म होता है कि भारतीय सामंतवाद। जब हम भारतीय सामंतवाद की बात करते हैं तो थोड़ा सा वो अलग है यूरोपीय सामंतवाद से, बाकी चीज़ें वही उसी तरीके से वर्क करती हैं। तो ये यूरोपीय सामंतवाद, इसको आपको माइंड में रख के चलना है, क्योंकि क्वेश्चन अगर भारतीय सामंतवाद का बनकर आए, क्योंकि टॉपिक भारतीय सामंतवाद का भी है आपकी बुक के अंदर में, तो उसके हिसाब से भी आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। सामंतवाद के प्रथम चरण के अंदर में श्रम की प्रधानता देखी गई। श्रम क्या होता है, जहाँ पे मजदूरी करते हैं हम, ठीक है, जहाँ पे हम हार्ड वर्क करते हैं, अपने शरीर से खटते हैं, उसको हम श्रम की प्रधानता कहते हैं। श्रम की इंपॉर्टेंस बोलते हैं एक तरह से, मान के चलो प्रधानता, जहाँ पे श्रम सबसे ज्यादा रहता है, श्रेय रहता है, उसको हम श्रम की प्रधानता के तौर पे देखते हैं। सभी कार्य जो थे श्रम पर आधारित थे, मजदूरी पर आधारित थे, हार्डवर्क पर आधारित थे, ये माना गया। उत्पादन अधिशेष नहीं था। अधिशेष मतलब क्या, उत्पादन की मात्रा इतनी ज़्यादा नहीं थी, मतलब जो भी पैदावार इकट्ठा हो रहा था वो इतनी ज़्यादा मात्रा में नहीं थी। बाजार के लिए उत्पादन पर्याप्त नहीं था। अब इतना उत्पादन नहीं था कि हम बाजार में भी उसको उतार सके, बाजार में उसको बेचने के लिए ला सके। निजी उपभोग के लिए उत्पादन किया जाता था। उत्पादन का जो मेन मकसद होता था वो निजी उपभोग को रखा गया कि भैया पहले अपना पेट तो भरे फिर ना बाकी दूसरे का देखा जाए, ये मेन मोटिव रहता था। कृषि तकनीक विकास और औजार अपर्याप्त और कम असरदार थे। देखो जो तकनीक था कृषि का वो बहुत ज़्यादा पिछड़ा हुआ था, ठीक है। औजार अपर्याप्त थे, पूरी मात्रा में औजार नहीं थे, और जो थे भी वो बहुत कम असरदार थे, जिसके कारण से भी, जिसके फलस्वरूप भी ये देखा गया कि उत्पादन केवल जीवन निर्वाह तक ही सीमित रहा, ठीक है। इससे ये माना गया कि ना आप इतना ही उगा पा रहे जिससे आपका जीवन जो चक्र है वो चलता रहे, जीवन सर्कल जो है वो पूरा चलता रहे, बस इतना माना गया। कड़ी मिट्टी होने के कारण से तीन से चार बार जोतना जरूरी पड़ता था, ठीक है। कड़ी मिट्टी का मतलब मिट्टी जो थी बहुत ज़्यादा हार्ड थी, उसके कारण से तीन से चार बार जुताई होती थी खेत की, ठीक है। खेतों को उपजाऊ बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के औजारों का उपयोग किया जाने लगा या किया जाता था, ठीक है। जिसमें किस प्रकार के औजार थे, तो खुरपी हो गया, हंसुआ हो गया, फावड़ा हो गया, और मिट्टी के ढेले, जो मिट्टी के बड़े-बड़े पत्थर होते थे, ढेले होते थे, उसको फोड़ने के लिए पटेला का उपयोग किया जाता था। पटेला होता क्या है, तो आपने हल देखा होगा गांव के अंदर में, ठीक है। हल, हल जो चलाते हैं तो हल के पीछे में क्या होता था कि एक फाल लगा होता था लोहे का, ठीक है, लोहे का फाल लगा होता था जो वो मिट्टी को खोदता था। उसके बाद में एक फट्ठा लगाया जाता था ऐसे करके बड़ा सा, ठीक है, और उस फट्टे को हल से कनेक्ट किया जाता था। और फट्टे पे क्या होता था, जो व्यक्ति हल को ऑपरेट कर रहा है, जो ड्राइवर है हल का, मान लो एक तरह से जो चला रहा है उसको, वो इस पर खड़ा हो जाता था, ठीक है। कई बार वो सिंगल व्यक्ति खड़ा हो जाता था, कई बार वो दो लड़कों को और खड़ा कर लेता था, जिससे एक वजन पड़ता था और वो हल आगे आगे बढ़ता था, ये पीछे पीछे उसके चलते थे, जिससे क्या होता था, जो छोटे छोटे पत्थर है या बड़े बड़े पत्थर है मिट्टी के, वो फूटते चले जाते थे। मिट्टी क्या होता था, समतल होता चला जाता था, इसलिए उसको पटेला कहते हैं। पटेला पत्थर को, लक्कड़ के जो बड़ा फट्टा होता है उसको पटेला के तौर पे भी बोला गया। कृत्रिम रासायनिक खाद का प्रचलन नहीं था। जो आज के समय में अलग-अलग तरह के खाद आ रहे हैं, ठीक है, रसायन आ रहे हैं, उसका प्रचलन नहीं था। किसानों द्वारा कीटनाशक दवाइयाँ नहीं थी, किसानों के पास कीटनाशक दवाइयाँ यूज़ नहीं की जाती थी, थी ही नहीं, यूज़ क्या करेंगे, पहली चीज़ ये भी ध्यान में रखने वाली बात है। कबूतर और पंडुक पालना फसल की रक्षा के लिए, देखो किसानों द्वारा ना कीटनाशक या फिर रसायन खाद का यूज़ नहीं किया जाता था, उसकी जगह पे वो क्या करते थे, कबूतरों को पालते थे, ठीक है, पंडुक को पालते थे। अब कबूतर और पंडुक क्या करते थे, जैसे वो खेतों में फसल लग गई, फसल के अंदर में कीड़े लग गए, तो कीड़ों को क्या करते थे, कबूतर खा जाते थे। पंडुक होते थे वो भी खा जाते थे। पंडुक एक तरह से तीतर या कुछ और उस तरह का जानवर होता है जिसे पंडुक भी बोला जाता है, ठीक है। जमीन को उपजाऊ बनाने के लिए परती छोड़ा जाता था। यहाँ पे परती लिखा हुआ है, परती होता था। परती मतलब क्या होता है कि जिस जैसे खाली छोड़ दी ज़मीन को, ठीक है, खाली छोड़ दिया कुछ समय के लिए, जिसके बाद उसमें घास फूस जम गया, फिर वो उसके जो उप, मतलब उपज होता था ना, जो उसका मतलब उर्वरक शक्ति होता था, वो वापस से आ जाता था। फसल आपने बोया, उर्वरक शक्ति कम हो गया, अपने परती छोड़ा, उर्वरक शक्ति बढ़ गया, ये इस तरीके से वर्क करता था। समय के साथ हलों में लोहे का इस्तेमाल होने लगा। पहले तो लोहे का इस्तेमाल नहीं होता था हलों के अंदर में, पहले लोहे के इस्तेमाल की जगह पे लक्कड़ का इस्तेमाल किया जाता था हलों के अंदर में, जिससे खेती की जा सके, पर वो ज़्यादा चलाऊ नहीं थी, ज़्यादा मतलब टिकाऊ नहीं था। पर लोहे के इस्तेमाल से खेत को जोतना आसान हुआ, अच्छी तरीके से हम खेत को जोत सकते थे और गहराई से जोत सकते थे, ये भी देखा जाने लगा। कृषि तकनीक का विकास होना शुरू हुआ यहाँ पर।
हल को खींचने के लिए, यहाँ पे कल लिखा हुआ है, हल है ये, हल को खींचने के लिए एक से ज़्यादा जानवरों की उपयोग किया जाने लगा। पहले क्या था, नॉर्मली स्टार्टिंग में एक जानवर का उपयोग किया जाता था, ठीक है, पर धीरे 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 इन्होंने एक से ज़्यादा जानवरों का उपयोग करना शुरू किया। कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी तकनीक का सूचक माना गया, ठीक है, कृषि क्षेत्र के प्रौद्योगिकी तकनीक का सूचक के तौर पर देखा गया। किसानों द्वारा हलों को खींचने के लिए एक से ज़्यादा संख्या में बैलों का बैल को बैलों को रखना आरंभ किया, ठीक है, प्रारंभ किया, आरंभ किया, ठीक है, एक से ज़्यादा संख्या में बैलों का। मैंने खुद दो, मैंने जो मैंने देखा है अपने आसपास में बैलों से खेती करते हुए बिहार के अंदर में, वहाँ पे दो बैलों से मैंने खेती करते हुए देखा है, चार बैलों से खेती करते हुए देखा, जो बड़ा बड़ा खेत है उनके अंदर में, छोटे खेतों के अंदर में दो बैलों से वो खेती करते हैं। इसके फलस्वरूप पशुपालन को बढ़ावा मिला, ठीक है। अब क्या हुआ, जैसे आप मान लो बैल रख रहे हैं, तो बैल रख रहे हो तो यार ऐसे ही रख रहे हो, खा पी रहे हो तो खिला रहे हो, तो बैल के साथ में चलो एक गाय भी बांध लिया, तो धीरे धीरे क्या होता था, पशुपालन से बढ़ावा मिलता था। एक आपको थोड़ा सा स्टोरी में यहाँ पे क्रिएट करूँ तो एक टाइम पीरियड होता था, जब आप अगर स्टडी करोगे थोड़ा सा अपने इंडियन हिस्ट्री को या इंडियन कल्चर को, तो एक टाइम पीरियड होता था कि अगर कोई लड़की वाला किसी लड़के के घर गया, ठीक है, मान लो एक लड़की है, गर्ल है, उसकी फैमिली गई है बॉय के घर पे रिश्ते के लिए, तो लड़की की फैमिली ये नहीं देखती थी कि क्या है करता है लड़का, लड़के की फैमिली ये देखती थी कि इसके घर में कितने बैल है, कितने गाय है, और उससे मतलब उसका ना हैसियत का अंदाज़ा लगाया जाता था कि उसके घर पे चार बैल बंधे हुए हैं, चार बैल ऐसे, मतलब इस तरीके से हैसियत का अंदाज़ा लगाया जाता था। तो यहाँ से आप मान सकते हो कि पशुपालन का भी इससे बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिला, ठीक है। एक हज़ार ईसा के आसपास में कृषि क्षेत्र में तकनीकी विकास ने जानवरों को बेहतर उपयोग संभव बनाया। अब देखो, जैसे जैसे कृषि तकनीक का विकास हो रहा था ना, तो जानवरों का भी उपयोग बेहतर तरीके से किया जाने लगा, धीरे धीरे इंप्रूवमेंट आने लगी और अलग अलग तरीके से उसका उपयोग किया जाने लगा। घोड़े के लिए नाल का आविष्कार हुआ, ठीक है, घोड़े द्वारा भी तेजी से जुताई की जाती थी, ठीक है, घोड़े का भी उपयोग किया जाने लगा जुताई के लिए, क्योंकि घोड़ा थोड़ा ना स्ट्रॉन्ग जानवर था और तेज़ी से चल सकता था, तो घोड़ा तेज़ी से जुताई करने में बहुत ज़्यादा माहिर था, इसलिए घोड़े का उपयोग किया जाने लगा। बैलों के स्थान पर घोड़े का उपयोग स्टार्ट हुआ। घोड़े द्वारा खेत जोतने की प्रथा तेज़ी से विकसित हुई। घोड़े की कीमत अधिक होने से बैलों द्वारा खेती की पर जोर दिया गया। अब देखो, तेजी से विकसित हुई, पर उसको रख रखाव और उसको खरीद पाना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि वो महंगा मिलता था, तो उसके कारण से वापस से बैलों की ओर शिफ्ट होने लगे। घोड़ों का रख रखाव अत्यधिक महंगा भी था। दक्षिणी फ्रांस और भूमध्य सागरीय क्षेत्र में खेतों को जोतने के लिए बैलों और खच्चरों का उपयोग किया जाता था। सामूहिक कृषि का प्रचलन था, ठीक है, एक साथ में सारे लोग मतलब एक ही खेत के अंदर में काम कर रहे हैं, सामूहिक कृषि। इसमें ये नहीं होता था कि ये वाला खेत मेरा है, वो वाला खेत उसका, इस तरह से नहीं होता था। ये सामूहिक कृषि के ऊपर में जोर भी दिया गया। आगे मैं यहाँ पे बात करूँ दोस्तों, एक परिवार को हल बैल संपूर्ण खर्चा नहीं उठाना पड़ता था। अब देखो सामूहिक कृषि का यही एक बेनिफिट होता था कि एक परिवार के ऊपर में बोझ नहीं पड़ता था कि हल उसको लेकर आना है, पूरा खर्चा उसको उठाना है। इसमें क्या होता था, सारा खर्चा बट गया और एक दूसरे की ज़मीनों के बीच में फ़र्क नहीं किया जाता था कि ये उसकी ज़मीन है, ये मेरी ज़मीन है। गांव में चारों ओर खुले खेत होते थे। अब सारी ज़मीन को मिलाकर एक करके खुला पूरा मैदान बना देते थे। खेतों को तीन भागों में बांटकर खेती करना आरंभ किया। फसल चक्र का उपयोग किया। फसल चक्र मतलब क्या कि आज इस इस महीने में ये वाला फसल बोना, उस महीने में ये बोना है, ऐसा करके फसल चक्र का प्रॉपर उपयोग किया गया। जीवन निर्वाह के लिए कृषि अर्थव्यवस्था पर निर्भरता बढ़ी, ठीक है। आर्थिक स्थिति के कारण से सामूहिक कृषि पर जोर दिया गया, ठीक है। तो ये पूरा जो आपको मैंने बताया दोस्तों, ये फर्स्ट चरण के बारे में बताया कि सामंतवाद के पहले चरण के अंदर में क्या-क्या चीज़ें हुई। क्वेश्चन इस तरह से बनकर आ सकता है आपका कि सामंतवाद के प्रथम चरण को समझाइए, विस्तारपूर्वक समझाइए, समझाइए, इस तरह से क्वेश्चन बनकर आएगा। तो आपको ये जितने भी पॉइंट्स हैं आपको सही तरीके से समझकर उसको लिखना है, एक्सप्लेन करना है कि क्या-क्या चीज़ें पहले चरण के अंदर में हुई, आप उसको अच्छे से बता सकते हो। और अच्छा टॉपिक है, कई बार एग्जाम में आ जाता है। आप रफली एक अंदाजा लगा के चलो कि अगर आपने 10 क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए हैं तो 10 में से 8 क्वेश्चन पेपर के अंदर में सामंतवाद का टॉपिक रहेगा ही रहेगा। और एक पूरा यूनिट है तो एक यूनिट में से एक क्वेश्चन भी ना बनकर आए तो बेकार है, ठीक है। तो ये रहता है। चलिए हम अगले को अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं अपने। अगला टॉपिक जो हमारा हैगा यहाँ पर सामंतवाद का द्वितीय चरण। सेकंड जब चरण की हम बात करते हैं तो सेकंड चरण का जो पूरा टाइम पीरियड है 11वीं से 14वीं शताब्दी का हम देखकर चलते हैं, ठीक है। अब देखो पहला चरण के अंदर में 9वीं से 11वीं तक का हमने कवर किया, अब उसके आगे की हम बात करते हैं 11वीं से 14वीं शताब्दी के बीच में सामंतवाद का क्या क्या चीजें रही। तो कृषि उपज में वृद्धि हुई। अब देखो धीरे धीरे तकनीक में ऊपर आपने देख लिया कि विकास हुआ, ठीक है। आपने हल जोतने के लिए पहले लोग ऐसे ही जोत रहे थे, फिर अब लोहे का उपयोग करने लगे, फिर जानवरों का उपयोग करने लगे, जानवर भी बढ़ाने लगे, अलग अलग तरीके से कृषि और पशुपालन दोनों में वृद्धि हो रही थी। तो जब वृद्धि हो रही है तो अब क्या होगा, कृषि उपज भी वृद्धि होगा। तो वृद्धि हो रहा है तो क्या क्या होगा, साथ में जनसंख्या में भी इंप्रूवमेंट दिखेगा, बढ़ेगा, ठीक है। सामूहिक कृषि के स्थान पर निजी कृषि की ओर बढ़ने लगेंगे लोग कि यार अब मेरा परिवार बढ़ रहा है, अब तो मुझे ना तेरे साथ रहकर फायदा नहीं हो रहा, अलग अलग करते हैं चलो आज से, तो निजी कृषि की ओर बढ़ेंगे। पर्याप्त मात्रा में बाजार के लिए उत्पादन मिलेगा, अब बाजार में भी उतारा जाएगा उत्पादन को। गैर कृषि वस्तुओं के उत्पादन में वृद्धि होगी, जो गैर कृषि वस्तुएं थी उसके उत्पादन में वृद्धि होगी। गैर कृषि वस्तुओं के उत्पादन से अर्थव्यवस्था का भी विकास होगा। सामाजिक ढांचे में बदलाव होगा। जनसंख्या वृद्धि 11वीं शताब्दी से 14वीं शताब्दी तक के मध्य तक चली। जो पूरा जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन देखा गया 11वीं से 14वीं शताब्दी के बीच में ही देखा गया, ठीक है। दसवीं शताब्दी के दसवीं शताब्दी में कबीलाई आक्रमण में तेजी से कमी आई। पहले क्या था, 10वीं शताब्दी के पहले तक देखोगे तो जो छोटे छोटे कबीले होते थे वो बहुत ज़्यादा एक दूसरे पर आक्रमण करते थे, पर 10वीं शताब्दी के बाद में उसमें थोड़ी सी कमी आ जाती है, ये देखने के लिए मिलता है। इसके कारण से इम्पैक्ट क्या रहता है कि क्षेत्र में शांति व्यवस्था कायम होती है, सुरक्षा का वातावरण बन पाता है और सामाजिक संस्थाओं ने भी शांति और सुरक्षा बहाल करने के लिए महत्वपूर्ण योगदान देना प्रदान किया। किसान परिवार में लगे कानूनी प्रतिबंधों में ढील दी गई। अब किस तरह का प्रतिबंध लगाया जाता था, तो अलग-अलग तरीके से प्रतिबंध लगाए जाते थे, तो उसके अंदर में भी ढील देना शुरू किया गया। अब जनसंख्या विस्तार को आप इस तरीके से समझ सकते हो कि फ्रांस की जनसंख्या 120 लाख से बढ़कर 210 लाख तक पहुंच गई थी। जर्मनी की जनसंख्या 80 लाख से बढ़कर 140 लाख तक पहुंच गई थी। इंग्लैंड की जनसंख्या 22 लाख से बढ़कर 45 लाख तक पहुंच गई थी। तो एक तरह से जनसंख्या का एक छोटा सा ट्रेलर है कि किस तरह से समय के साथ परिवर्तन हुआ वो यहाँ पे दिखाता है। ग्यारहवीं से बारहवीं शताब्दी में बड़े पैमाने पर खेतों को साफ कर कर उसको कृषि योग्य भूमि में तब्दील किया गया, उसको कृषि योग्य भूमि बनाया गया। साफ करके मतलब ये नहीं गंदा गंदा था, वहाँ पे पेड़ पौधे थे, जंगल था, उसको काटा गया और काट कर कृषि योग्य भूमि में तब्दील किया गया, चेंज किया गया। स्पेन और दक्षिणी फ्रांस में मरुस्थलीय क्षेत्र को सींच खींचकर खींचकर सिंचाई करके सिंचाई योग्य बनाया गया, ठीक है, खींचकर सींचकर वो उसको सिंचाई योग्य बनाया गया, जिससे उसके अंदर में सिंचाई कर सके, उसको खेती योग्य बना सके। छोटे छोटे खेतों में भी खेती की जाना आरंभ किया गया। पहले क्या था, स्टार्टिंग में देखा गया कि जो छोटे छोटे खेत थे उसको ऐसे ही छोड़ दिया जाता, परती छोड़ दिया जाता, उसमें खेती नहीं की जाती थी। और सभी गांव वाले एक खेत बनाकर, मतलब अब सबका खेत मिलाकर एक खेत मिला बनाकर उसमें एक साथ काम करते थे, जिससे ज़्यादा उपज हो, ठीक है, पैसे एक जगह ले गए, इस तरह से चीज़ें की जाती थी। पर अब छोटे छोटे खेतों पर भी जोर दिया जाने लगा, उसको ऊपर भी, भी इंपॉर्टेंस दी जाने लगी। पशुपालन को बेहतर ढंग से संगठित और सुनियोजित किया जाने लगा। खेती को निजी तौर पर करने के लिए प्रोत्साहित किया गया, ठीक है, कि किस तरह से आप एक इंडिविजुअल व्यक्ति कैसे खेती कर सकता है उसके लिए भी यहाँ पर प्रोत्साहित किया गया उसे। कृषि क्षेत्र में व्यक्तिवादित को बढ़ावा मिला। व्यक्तिवाद को बढ़ावा मिला मतलब क्या कि एक पर्सन जो कृषि करना चाहता है इंडिविजुअली कर सकता था, अकेले कर सकता था, उसके ऊपर में भी जोर दिया गया, बढ़ावा मिला उसको। ग्रामीण क्षेत्र में लोगों को आज़ादी का एहसास हुआ, ठीक है, कृषि योग्य भूमि का विस्तार हुआ। अब देखो जैसे जैसे जंगल काट रहे थे तो कृषि योग्य भूमि का तो विस्तार होगा ना। तकनीकी इस्तेमाल से कृषि करने के तरीके में परिवर्तन आया, नए प्रकार के काश्तकारी व्यवस्था लागू की गई, ठीक है, भूमि कर या लगान बटाई पर आधारित हो गई। सालाना सालाना जो लगान लिया जाता था या वो जो भी चीज़ें ली जाती थी, टैक्स लिया जाता था, वो निश्चित होता था कि एक फिक्स अमाउंट ही आपसे लेना है और फिर उपज पर आधारित होता है। या मतलब देखो दो तरह से टैक्स लिए जाते थे, या फिर तो उन्होंने एक फिक्स अमाउंट बोल दिया कि भैया आपको सौ रुपये साल का देना है सालाना, या फिर क्या होता था आपकी उपज, आपका उपज कितना हुआ उसके ऊपर में लगा दिया कि अगर इतना पैदावार होता तो इसके ऊपर में आपको इतना टैक्स देना पड़ेगा। तो इस तरीके से टैक्स भी लगाया गया। यहाँ पे कर होगा, सालाना कर लिया गया।
जनसंख्या में वृद्धि के साथ साथ कृषि उत्पादन में भी वृद्धि हुई, ठीक है, कृषि के अंदर में भी उत्पादन जो होते थे उसके अंदर में भी चेंजेस आना शुरू हुआ। बारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में अतिथियों द्वारा लोकाचार नियम प्रचलित किए गए, ठीक है, जिसमें क्या होता था कि वित्तीय शक्तियों को नियमित किया गया। लोकाचार नियम कौन कौन से थे, तो वित्तीय शक्ति को नियमित किया जाना, दासों और मजदूरों के संगठन को थोड़ा ढीला किया जाना, निम्न प्रकार के रियासतों में किसानों की संख्या बढ़ने लगी, ठीक है, जो रियासतें होती थी, छोटी छोटी रियासतें होती थी, उसके अंदर में किसानों की संख्या भी यहाँ पे बढ़ते हुए देखी गई। ग्रामीण ग्रामीणों के अधिकार बढ़े, ठीक है, जो ग्रामीण लोग होते थे उनके भी अधिकार बढ़ने लगे। ग्रामीण जनता के पास अत्यधिक धन संग्रहित होने लगा, ज़्यादा ज़्यादा धन वो इकट्ठा कर पा रहे थे। जनसंख्या में वृद्धि से खेतों में बंटवारा आरंभ हुआ, ठीक है, आपसी खेत बांटे जाने लगे। ग्रामीण लोगों के आवागमन में तेजी हुई, अब ज़्यादा से ज़्यादा लोग, ग्रामीण लोगों की संख्या बढ़ रही थी, ठीक है। श्रमिकों को, श्रमिकों की कमी आती है और खेतों का मूल्य नहीं रहा, ठीक है। श्रमिक जो थे एक जगह से दूसरी जगह पलायन कर रहे थे, तो उसके कारण से क्या होता है कि खेतों का मूल्य घटता चला जाता है, खेती करने का मूल्य घटता चला जाता है। मालिक वर्ग मजदूरों के आवागमन पर प्रतिबंध लगाता है, ठीक है, जो मालिक वर्ग था वो प्रतिबंध लगाने लगा। जैसे मैं मालिक हूँ, मेरे खेत में कोई मजदूरी कर रहा है, अगर वो कहता है कि मैं जा रहा हूँ, तो उसके आने जाने पर, आवागमन पर मैंने प्रतिबंध लगाना स्टार्ट किया। तो इस तरीके से मालिक वर्ग द्वारा मजदूरों के आवागमन पर प्रतिबंध लगाया गया। बारहवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच में अत्यधिक उत्पादन वाले खेतों की संख्या में वृद्धि हुई, ठीक है, जो खेत ज़्यादा उपज पैदा कर रहे थे उनकी संख्या बढ़ी, ठीक है। तेरहवीं शताब्दी के अंदर में सोने के सिक्के बनाए जाने लगे, ठीक है। बारहवीं शताब्दी में मुद्रा का प्रचलन तेजी से शुरू हुआ। मजदूरी के नाम पर मजदूरी जो की जाती थी उसमें नगद भुगतान का आरंभ किया गया, ठीक है। अदालतों में टकराव को सुलझाने के लिए धन का सहारा लिया गया, धन के थ्रू भी जो केस होते थे, पेंडिंग केस होते थे, उसको यहाँ पे सॉल्व किया जाने लगा। दोस्तों यहाँ पे ये जो वीडियो था खत्म होता है। इसके अंदर में नॉर्मली तीन तरह से क्वेश्चन बनकर आते हैं, जो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया, ठीक है। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो ऑलमोस्ट आप ये कह सकते हो कि आपको जो दोनों पॉइंट्स थे, दोनों जो टॉपिक थे हमारे, कि पहला चरण और द्वितीय चरण, दोनों आपको अच्छे से समझ में आएंगे, आई होप सो। जितने भी मैंने पॉइंट्स इस पीडीएफ में बनाए वो सारे इजी करके बनाए हैं, जिससे आपको समझ में आए, इजीली आपके माइंड में सेट हो और आप उसको कनेक्ट करके अपने बुक से आप इसको समझ सकें, ठीक है। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके एक बार ज़रूर बताएं। आपके एक एक कमेंट से क्या होता है, हमें मोटिवेशन मिलता है कि हाँ यार हमने ये वर्क किया, इसने बंदे ने बताया तो अच्छा लग रहा होता है, तो आप उसको ज़रूर बताएं। और हमारे दो चैनल है, दोनों को सब्सक्राइब जरूर करें। एक तो The E Nub है जिस पे आप ये वीडियो देख रहे हो, इसके ऊपर में सारे एकेडमिक कोर्स आपके कराए जाते हैं, जिसके अंदर में आपका MA History हो गया स्पेशली। और दूसरा हमारा जो चैनल है नब इन्फो करके, जहां पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है कॉलेज के रिगार्डिंग, आपके IGNOU के रिगार्डिंग, आपके एग्जाम के रिगार्डिंग, आपके एडमिशन के रिगार्डिंग, ठीक है। तो नब इन्फो को भी जरूर सब्सक्राइब करें। इन्फो मतलब इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पे इन्फो को भी जरूर सब्सक्राइब करें, जहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.